अस्सलाम आज हम आपके साथ में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो बनाने में बहुत ही आसान और खाने में बहुत ही टेस्टी है। ये रेसिपी बच्चों की ही नहीं, बड़ों की भी बहुत फेवरेट डिश है, जो मिनटों में बनके तैयार हो जाती है। आज मैं अपने बेटे की फरमाइश पे बना रही हूँ तो सोचा क्यों ना अपने दोस्तों के साथ में शेयर करूँ, जो हम लोगों को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होता है कि बच्चों को टिफ़िन फिनिश नहीं करके लाते हैं। बच्चों को ऐसा क्या बना के दूँ जो टिफ़िन भी फिनिश हो जाए और उनको टेस्टी भी लगे। तो बस इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए तो ये हम रेसिपी आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। ये है fried rice, जो बच्चों का मोस्ट फेवरेट डिश है ये। तो देखते हैं इसको कैसे बनाया है। fried rice बनाने के लिए हम कुछ वेजिटेबल्स ले लेंगे, उसको हम फाइन चॉप कर लेंगे, या जो बच्चे वेजिटेबल्स नहीं खाते हैं वो वेजिटेबल्स भी आप इसमें डाल के खिला सकती हैं। हमने यहाँ पे सिर्फ गाजर और बीन्स को लिया है, जिसको हम बारीक बारीक काट लेंगे। बारीक हम इसलिए काटते हैं जिससे कि बच्चे अगर बीन के निकालना भी चाहें तो वो निकाल नहीं पाएंगे, या ज़्यादा से ज़्यादा एक दो निकालेंगे, उसके बाद तो वो खा ही लेंगे। तो इसलिए हम सब्जी को बारीक बारीक काट लेंगे और बाइट में ईजिली चली जाएगी, तो उनको मालूम भी नहीं पड़ेगा खाने में कि हम वेजिटेबल्स भी साथ में खा रहे हैं। अगर हमें बच्चों के टिफ़िन के लिए बनाना है तो ये वेजिटेबल्स कट करके हम रात में ही रख लेंगे, तो सुबह हमें टिफ़िन बनाना और भी इजी हो जाएगा। तो वेजिटेबल्स जब कटी हुई होंगी, सुबह में हमें सिर्फ राइस बॉईल करना होगा। तो यहाँ पे हम रेगुलर राइस का बना रहे हैं, तो आप टिफ़िन के लिए रेगुलर राइस का बनाइए तो बहुत जल्दी और ईजिली बन जाएगा। इसके बाद हमें सब चीज़ों को असेंबल करना होगा, वो बहुत ही जल्दी हो जाता है। और इस तरीके से अगर हम छोटी-छोटी प्रिपरेशन करके रख लेंगे तो हम सुबह में बच्चों को टाइम दे पाएंगे और बच्चों को तैयार करके स्कूल भेज पाएंगे टाइम से, और सुबह की भागम भाग से भी हम बच पाएंगे। तो हो गया ना इजली काम। अब हम fried rice बनाने के लिए एक बड़ा बर्तन ले लेंगे, जिससे कि इजली जिसमें मिल जाए। तो हमने यहाँ पे कढ़ाई ले ली है और उसमें हम तेल डाल लेंगे। तेल थोड़ा सा इसमें ज़्यादा जाता है क्योंकि वो राइस है, थोड़ा खिला खिला सा बने। जब राइस पे ऑयल कोटिंग हो जाती है तभी वो खिला खिला सा रहता है, नहीं तो वो चिपकने लगता है अपने स्टार्च से। इसीलिए हमने यहाँ पे तेल थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में ही लिया है। तेल गर्म हो जाने पर हम इसमें आधा चम्मच जीरा ऐड कर देंगे। इसको हम चम्मच से चला देंगे। जब जीरा क्रैकल हो जाएगा तो इसके बाद में इसमें हम प्याज ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे हमने एक प्याज लिया है, इसको हम थोड़ा सॉफ्ट होने तक फ्राई करेंगे। जब ये हल्का पिंक कलर का हो जाएगा तो इसमें हम बीन्स और गाजर को ऐड कर देंगे। तो इसको भी हम कुक कर लेंगे। इसको हम हल्का ही कुक करेंगे। तो इसको हम कंटिन्यू चलाते हुए सौटे कर लेंगे थोड़ा सा। और इसमें हम नमक नहीं ऐड करेंगे, ना ही कोई मसाले ऐड करेंगे। इन वेजिटेबल्स को सॉफ्ट होने तक हम इसको फ्राई करते रहेंगे।
जब वेजिटेबल सॉफ्ट हो जाए तो इसमें एक चम्मच जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड कर देंगे। अब हम इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे क्योंकि जिंजर गार्लिक का पेस्ट जो है नीचे लग जाता है तली में, जिससे कि जलने की स्मेल आ जाती है। अब हम टेस्ट के अनुसार इसमें ऐड कर देंगे चिली पाउडर। तो यहाँ पे हमने लिया है आधा चम्मच चिली पाउडर। इसको हम अच्छे से वेजिटेबल्स में मिक्स कर लेंगे। चिली पाउडर को मिक्स करने के बाद में इसमें हम ऐड कर देंगे पनीर। तो यहाँ पे हमने एक बंच लिया है 200 ग्राम का, तो उसको हमने भी पतला पतला काट लिया। तो उसके बाद में हम इसको फ्राई कर लेंगे। पनीर को भी हम कंटिन्यू चलाते हुए फ्राई करेंगे, नहीं तो पनीर भी नीचे चिपकने लगेगा। तो देखिए नीचे तली में जिंजर गार्लिक का पेस्ट चिपकता हुआ दिखाई दे रहा है आपको। तो बस इसीलिए हम इसको कंटिन्यू चलाते हैं। ये सारा प्रोसेस हम स्लो फ्लेम पे कर रहे हैं। तो अब हम पनीर को भी स्लो फ्लेम पे सौटे कर लेंगे। तो इसको भी हम एक मिनट तक फ्राई कर लेंगे, जिससे कि पनीर भी अंदर से कुक हो जाए। इसके बाद में हम इसमें एक मैजिक मसाला डालेंगे, या आप मैगी मसाला डाल लीजिए, तो उससे fried rice बहुत अच्छा बनकर तैयार होता है। इसके अलावा हमें कुछ और भी मसाले डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस चिली हमें है जो अपने टेस्ट के अनुसार उसमें थोड़ा सा ऐड करना पड़ता है। तो इसको भी हम मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले को मिक्स करने के लिए हमें यहाँ पे पानी को ऐड नहीं करना है, ऐसे ही ड्राई मसाला को मिक्स करेंगे, जिससे कि मसाले के सारे फ्लेवर्स हमारे वेजिटेबल्स में आ जाएं। इसके बाद में हम राइस को इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पे हमने राइस को बॉईल किया है, ये हमारे रेगुलर राइस है। रेगुलर राइस में ज़्यादा टेस्टी बनता है और ईजिली बन जाता है, क्योंकि हमें सिर्फ राइस को बॉईल करना होता है। अगर आप बॉयल राइस ही खाते हैं तो आप उसमें बना लीजिए, चाहे आप बासमती राइस यूज़ कर लीजिए या साउथ का बॉइल्ड राइस आता है उसका भी बहुत अच्छा बन के तैयार होता है, खिला खिला सा बनता है। अब हम इस चावल को सारे वेजिटेबल्स और पनीर में अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि सारे मसालों का फ्लेवर, राइस सब एक हो जाए। तो अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है, जिससे कि सारे फ्लेवर्स एक साथ आएँ, कहीं कम और ज़्यादा ना हो। अब ये मिक्स वेजिटेबल फ्राइड राइस तैयार हो गया है। अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। आप इसको लंच में, डिनर में किसी भी टाइम बनाइए और एंजॉय कीजिए। तो आप भी एक बार ज़रूर इसको ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होगा और मुझे उम्मीद है कि आप इसको दोबारा फिर बनाना चाहेंगी। आप जब भी ट्राई कीजिए अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिए, जिससे हमारा हौसला बढ़ता है। आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो लाइक कर दीजिए, अगर रेसिपी पसंद आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों को शेयर कीजिए, जिससे कि आने वाली हर रेसिपी आप तक पहुंचती रहे। फिर मिलते हैं हम आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक आप हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।